नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चमत्कारी चीजों से एक ऐसे नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों, यदि आप इस नुस्खे से बनी चाय को सुबह खाली पेट पी लेते हैं तो दोस्तों आपको 90 तरह की बीमारियों का इलाज हो जाएगा आपके शरीर की। ये 90 तरह की बीमारियां आपके शरीर के आसपास भी नहीं आएंगी। दोस्तों, थायराइड की समस्या आपकी ठीक हो जाएगी, पेट की गर्मी की समस्या ठीक हो जाएगी। यदि आपके तलवों में जलन की समस्या है तो दोस्तों वो भी आपकी सही हो जाएगी। डाइबिटीज सही होगी, आपकी डाइबिटीज कंट्रोल में बनी रहेगी, कोलेस्ट्रोल लेवल सही रहेगा, हाई बी पी दूर होगा, यूरिक एसिड, जोड़ों के दर्द की समस्या, आप इन सबसे जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द या heart attack जैसी बीमारियों से आप बचे रहेंगे। khoon ki kami आपके शरीर में दूर होगी और आंखों की रोशनी को भी बढ़ाएगा, ब्लड प्रेशर की समस्या का भी इलाज करेगा। दोस्तों, इतना चमत्कारी नुस्खा है और आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए भी महज तीन चीजों की आवश्यकता है। तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको बताते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि। दोस्तों, क्या आपको भी इन गर्मियों में पेट की गर्मी की समस्या रहती है या आपके जोड़ों या घुटनों में दर्द की समस्या, गठिया की दर्द की समस्या है, नर्व पेन की समस्या या कहीं भी आपको ब्लॉकेज की समस्या है, खून में गंदगी है, आपके चेहरे पर ग्लो नहीं है, झुर्रियां बन गई हैं, तो दोस्तों आप इस नुस्खे को लीजिए। हमारे द्वारा बताई गई विधि से आप इस नुस्खे को बनाइए। दोस्तों, इस नुस्खे की जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है दोस्तों वह है जीरा। दोस्तों, आपने इसके लिए भुने हुए जीरे का प्रयोग करना है। दोस्तों, भुना हुआ जीरा लेना है आपने आधा चम्मच। दोस्तों, जीरा हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। ये आपके शरीर में खून की कमी को दूर करता है, आपके नसों की ब्लॉकेज को खोलने का काम करता है, मोटापे को कंट्रोल करता है, आपको पेट के रोगों से बचा कर रखता है, कब्ज, गैस और एसिडिटी का इलाज करता है, आपके पाचन को मजबूत करता है। जो दूसरी आपने इसके लिए सामग्री लेनी है दोस्तों वह लेनी है सौंफ। सौंफ लेनी है आपने बारीक वाली। सौंफ का लेना है दोस्तों आपने आधा चम्मच। वैसे सौंफ को आपको कभी भी भूनना नहीं चाहिए, क्योंकि यदि आप सौंफ को भूनेंगे तो उसके जो गुण होंगे वो नष्ट हो जाएंगे। इसलिए हमेशा आप जब भी किसी भी दवा या औषधि को बनाने के लिए आप सौंफ का प्रयोग करते हैं तो आपने सौंफ का प्रयोग प्लेन ही करना है और इस नुस्खे को बनाने के लिए आपने सौंफ का प्रयोग करना है आधा चम्मच। दोस्तों, सौंफ हमारे शरीर में ठंडक देती है, पेट की गर्मी का एक कारगर इलाज है, आंखों की रोशनी को बढ़ाती है, कैल्शियम की कमी का इलाज करती है, पाचन को मजबूत करती है। और जो तीसरी इसमें मुख्य सामग्री है दोस्तों वह है धनिया।
धनिए को भी आपने भून लेना है और रोस्ट करके धनिए का भी आपने लेना है आधा चम्मच। ये तीन हो गई सामग्री। दोस्तों, धनिया हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। किडनी की बीमारियों का एक कारगर इलाज है। मोटापे को कंट्रोल करता है, पाचन को मजबूत करता है, डाइबिटीज जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने का और इसके कॉम्प्लिकेशन से आपको बचाने का काम करता है। धनिया थायराइड के मरीजों के लिए भी बहुत कारगर दवा की तरह काम करता है। यूरिक एसिड की समस्या को दूर करेगा। दोस्तों, आपने ये तीन सामग्री लेनी है और तीनों को आपने एक गिलास पानी में भिगोकर रखा रहने देना है। जैसे कि ये मैंने रख दी, आपने भी रात को इनको ऐसे ही भिगोकर रखा रहने देना है और रात भर के लिए आपने इनको ढककर रख देना है एक गिलास पानी में भिगोकर। अब दोस्तों, सुबह खाली पेट आपने क्या करना है, इस पानी को आग पर रखकर उबाल लेना है किसी बर्तन में डालकर, और आपने इस पानी को उबालकर इसका सेवन करना है। आप चाहें तो इसमें मिश्री या शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं। यदि आपको डाइबिटीज की बीमारी है तब आपने इसका प्रयोग, शहद या मिश्री का प्रयोग आपने नहीं करना है। लेकिन यदि आपको डाइबिटीज की बीमारी नहीं है तब आप इन दोनों में से किसी भी चीज़ का यदि प्रयोग करना चाहें तो कर सकते हैं। यदि आप इसको सौंफ, जीरा और धनिए का जो चाय बनी इसका ऐसे ही बिना मिश्री और बिना शहद के सेवन करना चाहें तो ऐसे भी सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, आपने इसका सेवन करना है सुबह खाली पेट। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर की 90 तरह की बीमारियों का इलाज हो जाएगा। यूरिक एसिड की समस्या दूर हो जाएगी, थायराइड में आपको आराम मिलेगा, डाइबिटीज आपकी कंट्रोल में बनी रहेगी, आपके खून में गंदगी नहीं हो, khoon ki kami का इलाज होगा, खून आपका पतला होगा, आपको कोलेस्ट्रोल की कोई समस्या नहीं होगी, ना ही आपको हार्ट ब्लॉकेज की समस्या आएगी, heart attack जैसी बीमारियों से आप बचे रहेंगे, ब्लड प्रेशर आपका कंट्रोल में बना रहेगा। दोस्तों, आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी बेहद कारगर नुस्खा है। और दोस्तों, इस नुस्खे की तासीर ठंडी होती है जो आपके शरीर में पेट की गर्मी को शांत करेगा, तलवों की जलन की यदि आपको समस्या है तो उससे भी आपको बचाएगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाएगा, आपके चेहरे पर निखार लाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि से आप आज से ही बनाकर सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से जुड़ी हम बहुत सारी वीडियो लेकर आते हैं जिनका प्रयोग करके जिन नुस्खों को आप अपने घर पर बना सकते हैं और अपनी सेहत को सही रख सकते हैं, इन डॉक्टरों के पास जाने से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ Like और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।